चार कमरे का ससुराल। घनश्याम जी के दो बेटे थे, बड़ा बेटा ओम और छोटा संस्कार। जब तक घनश्याम जी के बेटों की शादी नहीं हुई थी, तब तक तो उनके दो बेडरूम वाले फ्लैट में आराम से उनका गुजारा हो रहा था। लेकिन धीरे धीरे समय बीता और एक एक करके घनश्याम जी के दोनों बेटों की शादी हो गई। शादी के बाद दोनों बेटों ने एक एक कमरा ले लिया था। घनश्याम जी और उनकी पत्नी सुंदरी के पास अब सोने के लिए कोई कमरा नहीं था। बहू बेटी की प्राइवेसी में दखल ना पड़े, इसलिए घनश्याम जी और उनकी पत्नी सुंदरी गर्मियों में तो आंगन में ही अपना बिस्तर लगा लेते, लेकिन सर्दियों की ठंडी रातों में आंगन में सो पाना उनके लिए संभव नहीं था। इसलिए बैठक के फर्श पर गद्दे बिछाकर वो वहीं पर सो जाया करते थे। एक दिन,
पिताजी, इतनी ठंडी हो रही है, आप और माँ ज़मीन पर बिस्तर लगाकर सो रहे हैं, मुझे ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। कल से आप मेरे कमरे में सोएंगे, मैं और रिद्धि आपकी जगह बैठक में बिस्तर लगा लेंगे।
अरे नहीं नहीं बेटा, ऐसे अच्छा थोड़ी ना लगता है। तुम्हारे साथ छोटे बच्चे भी हैं, उसे लेकर कहाँ तुम ज़मीन पर सोओगे। हमें कोई दिक्कत नहीं बेटा, हम तो गांव और ज़मीन से जुड़े हुए लोग हैं, <laughs> बल्कि हमें तो अच्छा लगता है ज़मीन में बिस्तर लगाकर सोना।
रहने दो माँ, ये सब कहने सुनने की बात है। अरे हम लोग आराम से अपने अपने बिस्तरों पर सो रहे हैं, आप और बाबूजी ज़मीन में पड़े सिकुड़ रहे हैं। अब ये सब मुझसे और बर्दाश्त नहीं होता। बड़ा परिवार हो गया है, हमारे भी बच्चे हो गए। अब इस दो कमरे के मकान में हमारे बड़े परिवार का गुजारा नहीं है। क्यों ना हम लोग इस मकान को बेचकर एक बड़ा मकान ले लें, जिसमें आपके और माँ के लिए भी एक कमरे की व्यवस्था हो। आखिर कब तक आप लोग ऐसे ही ज़मीन पर सोकर अपना समय बिताएंगे?
बात तो तेरी ठीक है बेटा, हम चार से आठ हो गए, लेकिन मकान वही का वही है। आखिर गुजारा हो भी तो भला कैसे।
ठीक है बेटा, मैं कोशिश करता हूँ कि इस मकान को बेचकर कोई बड़ा मकान मिल जाए तो हमारी समस्या का समाधान हो जाए।
घनश्याम जी सरकारी नौकरी से रिटायर हो चुके थे। रिटायरमेंट के समय मिला हुआ फंड का पैसा, बेटों की सेविंग्स और अपना दो कमरे का मकान बेचने के बाद इतनी कीमत में उन्हें एक अच्छा चार कमरे वाला घर मिल जाता है। दो कमरे के मकान से चार कमरे के मकान में शिफ्ट होने पर दोनों देवरानी जिठानी खुशी से फूली नहीं समा रही थी। सुनिए, इस घर में आने के बाद इतना खुलापन महसूस हो रहा है कि क्या बताऊं। अरे पहले उस छोटे से घर में हॉल में बिना हर समय कोई ना कोई बैठा हुआ नजर आता था। अब तो सब अपने अपने कमरे में रहते हैं और हॉल बिल्कुल चमचमाता रहता है। चमकते साफ सुथरे हॉल को देखकर ना बड़ी तसल्ली मिलती है, सच्ची।
<laughs> तुम ठीक कह रही हो, बड़े घर में रहने का अलग ही सुख होता है।
अरे जब नया मकान ले ही रहे थे तो क्या बिगड़ जाता अगर चार की जगह पांच कमरे वाला मकान ले लेते तो। बाबूजी को सोचना चाहिए था ना, हमारे भी बच्चे बड़े हो गए, एक कमरे में गुजारा करना कोई आसान थोड़ी ना है।
अरे छोड़ो भी ये सब बातें, अब जो है जितना है उसी में संतोष करो।
मैं क्यों संतोष करूं? जो बड़े सपने देखता है पूरे उसी के ही होते हैं। मैं तो दो कमरे लेकर ही रहूंगी। ये चार कमरे का मकान है, सबके लिए एक एक कमरा रखने के बाद भी एक कमरा खाली बच रहा है। क्यों ना वो खाली कमरा मैं ही कब्जा कर लूं।
चौथे कमरे पर कब्जा जमाने के ख्वाब देखने वाली रिद्धि कोई अकेली नहीं थी। <laughs> उसकी देवरानी सिद्धि तो इस दौड़ में उससे भी दो कदम आगे थी। चलो, नया मकान लेने से माँ बाबूजी के कमरे की समस्या तो हल होगी, लेकिन साथ ही साथ मुझे भी मौका मिल गया कि मैं दो दो कमरों का सुख भोगूं। ऐसा करती हूँ, कल ही संस्कार जी के ऑफिस का सामान वहाँ सेट कर देती हूँ। हर दूसरे दिन वो वर्क फ्रॉम होम ले लेते हैं और फिर पूरा पूरा दिन कमरा बंद किए बैठे रहते हैं। अरे भाई, हमें भी तो अपने कमरे में दो पल आराम करने की इच्छा होती है, लेकिन नहीं, घर में जगह ही कहाँ है जहाँ बैठकर वो अपने ऑफिस का काम बिना किसी डिस्टरबेंस के निपटा सके। मन ही मन खुश होते हुए देर रात ही सिद्धि ने फटाफट पति संस्कार की टेबल, चेयर, लैपटॉप और उसकी ज़रूरी फाइलें और अपना कुछ सामान चौथे कमरे में ले जाकर रख दिया। अगली सुबह, मुन्ने, गुड्डू बेटा, यहाँ परेशान मत करो, देखो मैं काम कर रही हूँ ना। ऐसा करो, जो कमरा खाली पड़ा है ना उसमें जाकर खेलो। ठीक है मम्मी, मैं गुड्डू को लेकर वहीं खेलने चली जाती हूँ। थोड़ी देर बाद, मम्मी, चाची तो मुझे उस कमरे में खेलने से मना कर रही हैं। क्यों? चाची क्यों मना करेगी? चाची को तुम्हारे वहां खेलने से क्या प्रॉब्लम है? चाची बोल रही है कि वहाँ चाचा का ज़रूरी सामान रखा है, कुछ टूट जाएगा, इसलिए हम लोग अपने कमरे में जाकर खेले। अच्छा, ऐसा कौन सा ज़रूरी सामान रख दिया उस महारानी ने वहां पर? मैं भी तो देखूं जरा। बच्चों की बात सुनकर जिठानी रिद्धि दौड़ते हुए खाली पड़े कमरे में आती है। सामने देवरानी का सामान कमरे में रखा देख उसका पारा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। बड़ी तेज निकली ये सिद्धि तो। अरे मैं तो सोचती रह गई और इसने सामान शिफ्ट भी कर लिया। सिद्धि, इधर तो आना जरा। मैं पूछती हूँ, किससे पूछकर इस कमरे में तुमने अपना सामान रखा है? ये कमरा तुम्हारा कब से हो गया? क्या हो गया भाभी, क्यों शोर मचा रही हो? मैं शोर मचा रही हूँ? अरे शोर तो अब मचेगा, सबको उनके हिस्से का एक ही कमरा मिल चुका है, तुम्हें भी एक कमरा मिला है ना। अब इस खाली पड़े कमरे में किससे पूछकर तुमने अपना सामान सेट कर लिया? अरे इसमें पूछने जैसी क्या बात है, कमरा खाली पड़ा हुआ था और मुझे कमरे की ज़रूरत थी तो मैंने अपना सामान रख लिया। आपको तो पता ही है ना भाभी, इनको वर्क फ्रॉम होम करना होता है और एक अलग कमरे की ज़रूरत पड़ती है। हमें एक कमरे में एडजस्ट करने में बड़ी दिक्कत होती है। ये पूरा पूरा दिन कमरा बंद करके ऑफिस का काम करते रहते हैं, इसलिए मैंने उनके ऑफिस का सारा सामान इस कमरे में जमा दिया। <laughs> अब ना आराम से यहाँ बिना किसी डिस्टर्बेंस के अपना ऑफिस का काम निपटा सकते हैं। तुम कोई अकेली नहीं हो जिससे घर में एक और कमरे की जरूरत है। इस कमरे पर अपना कब्जा जमाने से पहले एक बार तुम्हें मुझसे पूछना तो चाहिए था, लेकिन तुम तो बहुत समझदार हो। पिछले दस साल से इस घर की सबकी सेवा में मैंने खुद को घिस डाला और आज तक कर ही रही हूँ। और आज जब दो कमरों का सुख उठाने का मौका आया तो तुम कूद कर आगे आकर खड़ी होगी। अरे जुम्मा जुम्मा दो साल हुए हैं तुम्हारी शादी को और अभी तक कोई बच्चा भी नहीं है, तब भी तुम्हारा एक कमरे में गुजारा नहीं हो पा रहा और हम दो बच्चों के साथ पिछले दस साल से एक कमरे में गुजारा कर रहे हैं।
किस तरह दस साल हमने एक कमरे में इस आस में गुजार लिए कि आज नहीं तो कल हमारे भी दिन सुधरेंगे। अब इतने साल बाद जाकर घर में एक कमरा खाली हुआ है तो उस पर भी तुमने कब्जा जमा लिया। अरे थोड़ा तो सोचना चाहिए था। शर्म नहीं आई जेठानी के होते हुए इस कमरे पर अपना हक जताते हुए? अरे भाभी, ये कौन सी बात हुई कि आप दस साल से एक कमरे में गुजारा कर रही हो तो यहाँ पर आपको दो कमरे मिल जाएंगे। पुराने वाले घर में जब कमरे ही नहीं थे तो गुजारा करना तो आपकी मजबूरी थी ना। लेकिन अब एक कमरा एक्स्ट्रा है तो मैं क्यों नहीं रह सकती उस कमरे में? और बार बार ये ताना मारना बंद करिए। हाँ, जब आपकी शादी पहले हुई है तो आप ही सबको बनाकर खिलाएंगी ना। मैं तो आती नहीं अपने मायके से सबको रोटी बनाकर खिलाने के लिए। हाय, देखो तो कैसे जुबान चला रही है। आज तो मैं माँ जी से कहकर इस कमरे का फैसला करवा कर रहूंगी। माँ जी घर पर नहीं है, मामा जी के यहाँ गई है, कल आएंगी। ठीक है, फिर आ जाने दो माँ जी को। अब तो कल माँ जी के आने पर ही बात होगी। उसी दिन रात को भाभी की मनमानी बर्दाश्त करते हुए इतने साल बीत गए। हर बात में भाभी अपनी जेठानी होने का दांव खेलती है, लेकिन अब और नहीं।
अरे भाग्यवान, ऐसा क्या हो गया जो तुम इतनी नाराज हो रही हो?
अरे एक परिवार में रहने वाले लोग एक दूसरे की परेशानियों को नहीं समझ सकते तो उन्हें परिवार कहलाने का कोई अधिकार ही नहीं है। जब से इस घर में आए, चौथा कमरा खाली ही तो पड़ा था ना। मैंने कल उस कमरे में आपका लैपटॉप और ऑफिस का सामान रख दिया, तो इस बात पर आज सुबह से ही भाभी मुझसे झगड़ा कर रही है। बताइए, अगर वो खाली कमरा हमारे किसी काम आ जाएगा तो इसमें भाभी को क्या दिक्कत है?
अरे तो तुम्हें भी ऐसे कमरे में अपना सामान रखने से पहले एक बार माँ या भाभी से बात कर लेनी चाहिए थी ना। हो सकता है उन्हें भी कमरे की जरूरत हो।
अगर उन्हें भी कमरे की जरूरत है तो रहे ना, हर बार मैं ही अपना हिस्सा क्यों छोड़ूं? मैंने सोच लिया है, वो कमरा तो मैं ही लेकर रहूंगी, चाहे जो हो जाए।
देखो ऐसा है कि पूरा दिन ऑफिस में काम करके मैं बहुत थक कर आता हूँ। तुम्हारी ये देवरानी जेठानी की पंचायत सुनने का मेरे पास ना तो समय है और ना ही एनर्जी। तुम दोनों आपस में निपटा लो, मुझे इन सब में मत घसीटो प्लीज।
संस्कार की तरह ही ओम ने भी देवरानी जेठानी के झगड़े के बीच में ना बोलने की बात कहकर अपनी जान छुड़ा ली थी। अगले दिन, माँ जी आइए देखिए, बड़ी जेठानी और सास के घर में होते हुए इसने कैसे इस कमरे पर अपना कब्जा जमा लिया। इतना ही नहीं, मेरे कहने पर भी ये कमरा खाली करने के लिए तैयार नहीं हो रही। अरे सिद्धि बेटा, अगर तुम्हें कमरा चाहिए भी था तो तुम्हें एक बार मुझसे पूछ लेना चाहिए था ना। कोई बात नहीं रिद्धि बहू, अगर इसने अपना सामान उसमें रख ही लिया है तो तू ही बड़प्पन दिखाकर अब बात को जाने दे। अरे वाह सासू माँ, आपने तो बहुत खूब फैसला किया। अरे दस सालों से सेवा मुझसे कराई और कमरा छोटी बहू को देने के लिए तैयार हो गई। ठीक ही कहते हैं कि छोटी बहू के आते ही बड़ी बहू की वैल्यू घर में जीरो हो जाती है।
अरे ऐसी कोई बात नहीं है रिद्धि, तुम गलत समझ रही हो। मैं तो बस ये चाहती हूँ कि घर की सुख शांति बनी रहे और तुम दोनों ना ये आपस का झगड़ा बंद कर दो बस।
अगर आप ये कमरा मुझे दिलवा दो तो झगड़े की कोई बात ही नहीं रहेगी। ऐसे कैसे कमरा आपको मिल जाएगा? कमरे में मैं अपना सामान रख चुकी हूँ और ये कमरा अब से मेरा है। मुझे इससे ज्यादा किसी से कोई बात नहीं करनी। इतना कहकर सिद्धि अपने कमरे में लौट जाती है। आई बड़ी कमरा लेने वाली, छोटे हैं तो क्या हम बेवकूफ हैं कि हमेशा भाभी बड़े होने की धौंस मुझ पर जमाती रहेगी और मैं जीवन भर उनकी बातें सुनती रहूंगी। माँ जी, मुझे बहुत उम्मीद थी कि आप जरूर कुछ मेरे हक की बात करेंगी, लेकिन आपने तो सिद्धि को कुछ कहा ही नहीं। ऐसा लग रहा है जैसे मेरी इस घर में वैल्यू ही नहीं रही। अरे मेरा इतने बरसों का त्याग, प्रेम सब मिट्टी कर दिया माँ जी आपने।
अरे बेटा वो छोटी है तुझसे, नादान है, यही सोचकर छोड़ देना ये लड़ाई झगड़ा।
आपसे कुछ नहीं होगा माँ जी, अब तो जो भी करना है मुझे ही करना होगा। अगले दिन सिद्धि और संस्कार सब्जियां लेने के लिए बाजार जाते हैं। तभी रिद्धि सिद्धि का सामान निकालकर कमरे से बाहर फेंक देती है और उसके अंदर अपना सामान रख लेती है। कुछ देर बाद जब सिद्धि बाजार से लौट कर आती है तो देखती है उसका सामान कमरे से बाहर पड़ा हुआ है। माँ जी, ये मेरा सामान कमरे से बाहर किसने निकाला?
अरे बेटा मैं तो सत्संग में गई थी, मुझे नहीं पता मेरे पीछे घर में क्या हुआ क्या नहीं।
देख लिया संस्कार जी आपने अपनी भाभी की हरकत। उनकी हिम्मत इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि मेरा सामान तक कमरे से बाहर निकाल कर फेंक दिया है। अब मैं उन्हें नहीं छोड़ने वाली।
अरे बेटा क्यों तुम दोनों सारे मोहल्ले को तमाशा दिखाने पर तुली हुई हो? पता नहीं किस घड़ी में हमने ये चार कमरे का मकान खरीदा था, घर ना हुआ कलेश की जड़ हो गई।
भाभी, ये मेरा सामान आपने यहाँ फेंका है ना? हाँ, मैंने ही फेंका है। इस घर को खरीदने में हमने भी बराबर का शेयर दिया है। फिर तू दो कमरे क्यों लेगी? बड़ी मैं हूँ, तुझसे पहले इस पर मेरा अधिकार है।
भाभी आपको जो भी कहना था सामने से कहती ना। हमारे ना होने पर चोरी चुपके हमारा सामान कमरे से बाहर फेंकना कोई अच्छी बात तो नहीं है।
संस्कार किस तरह से बात कर रहे हो तुम अपनी भाभी से? अरे मैं तो आज तक कभी घर में औरतों की लड़ाई झगड़े के बीच में ये सोचकर नहीं बोला कि उनका आपस का झगड़ा है वो खुद सुलझा लेंगे, लेकिन तू छोटा होकर बड़ी भाभी से सवाल करने लगा।
अरे भैया तो मैं कौन सा इन लोगों के झगड़े के बीच में कभी बोलता हूँ, लेकिन आज जो भाभी ने किया ना वो सरासर गलत है।
अच्छा, और जो तेरी पत्नी ने चुपके चुपके अपना सामान उस कमरे में शिफ्ट कर लिया था वो ठीक था? उसने चोरी छुपे सामान रखा था तो रिद्धि ने चोरी चुपके तुम्हारा सामान बाहर निकाल दिया, फिर आज इतना बुरा मानने की क्या बात है?
बड़े भाई को अपनी पत्नी का पक्ष लेते देख संस्कार का गुस्सा आसमान छूने लगता है।
ठीक है भैया, अब तो मैं भी देखता हूँ कि आप कैसे ये कमरा लेते हो।
अरे बेटा, एक कमरे के पीछे दोनों भाई कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ रहे हो। छोटे बड़े का लिहाज भी भूल गए हो तुम दोनों। ठीक है, तुम दोनों को दो दो कमरे चाहिए ना, तुम दोनों दो दो कमरे रख लो, हम दोनों अपना कमरा छोड़ने को तैयार हैं। बड़ी बहू, हमारे कमरे में तुम अपना सामान रख लो, और छोटी बहू, ये जो खाली कमरा है आज से तुम्हारा हुआ। अब तो खुश हो दोनों, कम से कम अब तो ये लड़ाई झगड़ा बंद कर दो। अरे कॉलोनी में निकलने में भी शर्म आती है। चार लोग सुनते होंगे तो क्या कहते होंगे कि घनश्याम जी के दोनों बेटे एक कमरे के लिए रोज घर में महाभारत करते हैं।
पिता की बात सुनकर दोनों बेटे शांत हो गए। मैं आपका कमरा क्यों लूंगी भला, मुझे तो यही वाला कमरा चाहिए। बड़ी बहू, अब मुझे बिल्कुल भी शोर शराबा नहीं चाहिए। मैंने एक बार कह दिया तो मतलब कह दिया। चुपचाप अपना सामान मेरे कमरे में रखो, नहीं तो अब मैं घर छोड़कर चली जाऊंगी। सास की बात सुनकर बड़ी बहू रिद्धि अपना सामान सास के कमरे में रख लेती है। फिलहाल तो लड़ाई झगड़ा थम गया था। दोनों बहुओं के पास दो दो कमरे आ गए थे और बेचारे सास ससुर फिर से हॉल के फर्श पर सोने को मजबूर हो गए थे। कुछ दिन तो सब ठीक ठाक चलता रहता है। फिर एक दिन बड़े बेटे ओम के सास ससुर सुबह सुबह अचानक ही उनके घर आ जाते हैं।
अरे बहन जी, आप यहाँ फर्श पर क्यों सो रही हैं? अब तो आपके घर में चार चार कमरे हैं, फिर फर्श पर सोने की क्या जरूरत आन पड़ी?
अरे नहीं नहीं बहन जी, हमें तो आदत हो गई है। जमीन पर ना लेटे ना तो शरीर को आराम नहीं मिलता।
वो सब ठीक है बहन जी, लेकिन आपको फर्श पर सोना भी है तो अपने कमरे में जाकर सोइए। इस तरह से हॉल में फर्श पर सोना आपको शोभा नहीं देता। अरे भाई, आप लोग घर के मालिक हैं और मालिक की ज़मीन पर सो रहा है, ये तो कोई बात नहीं हुई।
अपने सास ससुर के मुंह से ऐसी बातें सुनकर ओम को बड़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। सास ससुर के जाने के बाद,
पापा मम्मी, बस बहुत हो गया, अब से आप हॉल में फर्श पर नहीं सोएंगे। आप लोग आज के आज अपना सामान अपने कमरे में रखिए। अरे सारी दुनिया में थू-थू हो जाएगी हमारी।
बेटे के कहने पर घनश्याम और सुंदरी फिर से वापस अपने कमरे में चले जाते हैं। देखिए, ये कमरे की समस्या ऐसे हल होने वाली नहीं है। आज तो बड़े ने हमें अपने कमरे में वापस भेज दिया है, लेकिन आज नहीं तो कल फिर इन दोनों में झगड़ा होगा ही होगा।
क्या करूं, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। अगर तुम्हारे पास कोई उपाय है तो बताओ।
हाँ, एक उपाय तो है। मैं ये चाहती हूँ कि इस कमरे को हम किराए पर उठा देते हैं।
अरे कैसी बात करती हो, एक मुसीबत से बचने के लिए दूसरी मुसीबत घर बुला रही हो।
अरे नहीं, आप मेरी बात तो सुनिए। आजकल एक कमरे में पीजी रखने का चलन है, एक पेइंग गेस्ट रख लेते हैं, दस हजार किराया भी मिल जाएगा और इस कमरे को दोनों बहू को देने की समस्या भी खत्म हो जाएगी।
एक बार तुम बहू से बात करके तो देखो।
देखो रिद्धि सिद्धि, मैंने बहुत सोचने के बाद कमरे की समस्या का एक हल निकाला है। इस कमरे को हम पीजी पर दे देते हैं, जिससे हमें हर महीने दस हजार मिलेंगे। तुम दोनों चाहो तो आधा आधा किराया अपने पास रख सकती हो।
वैसे माँ जी आइडिया बुरा नहीं है, मुझे मंजूर है।
हाँ ठीक है, मुझे भी मंजूरी है, लेकिन एक समस्या और है, दोनों वक्त का खाना भी उसे देना पड़ेगा, तो कौन उसके लिए दोनों समय खाना बनाएगा?
इसमें इतना सोचने वाली क्या बात है माँ जी, एक समय खाना मैं बना दिया करूंगी और एक वक्त का खाना सिद्धि बना देगी। क्यों सिद्धि? हाँ हाँ मुझे मंजूर है।
दोनों बहू के राजी होने के बाद देखो तो कैसे कल तक कुत्ते बिल्लियों की तरह उस कमरे के लिए लड़ाई कर रही थी, लेकिन जैसे ही पैसा मिलने की बात आई, दोनों की दोनों कैसे भीगी बिल्ली बन गई। ठीक ही कहा है किसी ने, बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया।